एक और आपको बताते हैं कि कुछ लोग बड़े चालाक हैं, मेहदी हसन जैसे लोग। मेहदी हसन का करियर जो है, अब वो अमेरिका में होस्ट करते हैं शो, तो उन्होंने करियर बनाया हुआ अपना बड़े मज़े से कि किस तरह लेफ्ट की पॉलिटिक्स को अपीज करना है, ट्रंप के खिलाफ बोलना है, लेकिन इस्लाम के हवाले से सॉफ्ट कॉर्नर भी रखते हैं, लेकिन कुछ इस्लामिस्ट को इन द कॉर्नर भी पुश करता है। लेकिन देखें, इतना चालाक इंसान जब इस तरह की दो नंबरी कर ले, जैसा राना अयूब का हमने देखा, उसने सलमान रुश्दी को वेल विशिंग्स भेजी, लेकिन उसके मोमिन उसके पीछे पड़ गए तो डर गए। सलमान, इसने अभी तक एक भी डायरेक्ट ट्वीट नहीं की, एक ट्वीट को रीट्वीट किया जिसमें वो भी इनडायरेक्टली सलमान रुश्दी के साथ जो हुआ उसको गलत बोला जा रहा था। तो ये सुनिए जरा, ये इसने किस किस्म की ट्वीट की जो कि झूठ है मेरा। क्या ये एक अंग्रेज औरत, अंग्रेज से मुराद अमरीकी औरत बाइबल की प्रीच कर रही है एयरपोर्ट पे।
Jesus Christ saved me.
तो ये यहाँ पे कई होते हैं जिस क्रिश्चियंस में भी कुछ क्रिस्टनी होते हैं जो मोमनों की तरह होते हैं। हालांकि ये बात सच है कि हमें उतने क्रिश्चियन नजर नहीं आते तबलीगें करते हुए जितनी मोमिनीज नजर आते हैं काफरों के मुल्क में। तो ये हर एक के पास जा रही है और आप लोगों के रिएक्शंस देख सकते हैं। ये जीसस के बारे में प्रीचिंग कर रही है, लोग उसको कोई नहीं कह रहे, लोग ठीक है, लोग इसको पागल ही, हम इन लोगों को पागल ही समझते हैं, बाइबल बैशर्स जिनको कहा जाता है या बाइबल थम्पर्स जिनको कहा जाता है, कि ये भी हमारे इनके मौलवियों की तरह के ना पागल होते हैं। तो कह रहे जीसस is love वगैरह एयरपोर्ट पे ये कर रही है। तो मेहदी हसन ने क्या ड्रामेबाजी की? मेहदी हसन कहता इमेजिन करो अगर कोई मुसलमान ये एयरपोर्ट पे कर रहा होता ये काम, इमेजिन करो अगर एयरपोर्ट पे कोई मुसलमान ये काम कर रहा होता। पहली बात ये है, मेहदी हसन ड्रामेबाज आदमी, ये जरा इल्जामी जवाब फक्की वाला कि भाई पता नहीं इसको उर्दू आती है कि नहीं, इंग्लिश में भी करेंगे हम इसको। पहली बात यह है कि भाई कौन, अगर तो क्रिश्चियंस ये काम करने के बाद जहाजों को बिल्डिंगों में मारने शुरू हो जाए तो फिर हमें जाहिर सी बात है फिर हमें क्रिश्चियनों से भी डर लगेगा। अगर हमें ये नजर आने लग जाए कि क्रिश्चियंस जो हैं ब्राउन लोगों को मारते हैं, काले लोगों को मारते हैं, या क्रिश्चियंस मजहब के नाम के ऊपर अपने सियासी मुफाद को या अपने सियासी अजाइम को, पॉलिटिकल गोल्स को अचीव करने की कोशिश करते हैं, तो लोगों को इनसे भी डर लगेगा। लेकिन ये जो होते हैं ये तो हमेशा यही आके कहते थे Jesus is love, please let Jesus enter, ये तो इस तरह की बातें कर रहे होते हैं। तो ये तो पहली बात। तो इस वजह से मुसलमानों से जो डर बनता है उसकी वजह है आपके कारनामे जो हैं अनफॉर्चुनेटली बड़े मशहूर हैं, बड़ी पूरी दुनिया में मशहूर हैं। लेकिन हैविंग सेड that, इतना झूठ आदमी ये बोलता है। ये देखो ये क्या हो रहा है, ये डिट्रॉइट के मेट्रो एयरपोर्ट पे सारे मोमिनीन्स ये काम कर रहे हैं, कुछ भी नहीं हुआ। बल्कि वहां पे प्रोटेस्ट चल रहा था, वो जो प्लाकार्ड उठाए होते तो उन्होंने वो प्लाकार्ड इनको दे दिए कि आप इसको जाय नमाज की तरह इस्तेमाल कर लें। वो पीछे खड़े हुए गोरे तो कई तालियां भी मार रहे हैं पागल के बच्चे। वो ये देखो हाथ बांध के खड़ी हुई गोरी, ए, ये वाली। ये सारों ने अपनी जगह छोड़ दी कि ये जो मौलवी हैं, मुल्ले, कट मुल्ले, सॉरी कट मुल्ले <laughs> तो ने ऐसे ऐसे अल्फाज हमारे जहन पे डाल दिया। तो ये जो मोमिन हरकतें कर रहे हैं, तो कौन सी वहां पे तूफान आ गया, कौन सी क्या कर दिया उन्होंने? तो इतना मुसलम, वही मैंने कहा without Islam, without lies Islam dies. ये मैंने ये मुझे पता है क्रिश्चियन प्रिंस ने जिसने भी कहा, लेकिन जो पिछले हफ्ते से हम देख रहे हैं कि ये इतने बड़े बड़े लोग खुल के झूठ बोलते हैं, मेहदी हसन जैसे लोग, ये पाकिस्तान के लोग जैसे हदीम अतहर को बड़ा कह रहे हो जी बड़ी बहादुरी से खड़ा रहा, उसका पेशाब निकल गया था उसका अदालत में। तो ये देखें यहाँ पे कह रहे हैं इमेजिन अगर मुसलमान ने ये काम किया होता, झूठ, सिरे से झूठ। और इन लोगों के पास और कोई है, और आपको पता है कि ये किस तरह सड़कें बंद करके नमाजें पढ़ा रहे होते हैं। आप लंदन में चले जाएं, वाटरलू स्टेशन पे इन्होंने नमाजें पढ़ रहे होते हैं, कोई कुछ नहीं कहता इनको। आप इंग्लैंड में कहीं पे भी चले जाएं, वो एक जगह है स्ट्रेटफर्ड, स्ट्रेटफर्ड में है, तो स्ट्रेटफर्ड में आप वहां पे जाएं, आपको वहां पे मोमिन नजर आएंगे, लाउड स्पीकर के ऊपर अपने इस्लाम का प्रचार कर रहे होते हैं, कोई कुछ नहीं कहता। इतनी तकलीफ हो रही होती है इनकी आवाजें, इनकी एक तो शक्लें इतनी ऐसी भड़ंगी किस्म की, नीचे खुले पजामे पाए, लतां टंगियां, तो और ऊपर से दाढ़ियां इतनी बड़ी बड़ी, यहाँ से समोसे लटक रहे होते हैं इनके, पकौड़ों का निशान पड़े होते हैं, वहां पर तबलीग कर रहे होते हैं ये लोग, तो कोई कुछ नहीं कहता इन बगैरतों को। और ये मेहदी हसन झूठ बोलता है कि ओ जी अगर इमेजिन करेंगे किसी मुसलमान ने ये काम किया होता। स्पीकर्स कॉर्नर पे इन्होंने गंद मचाया हुआ है, खातून ताश के, के मुंह पे छुरी मारी थी इन्होंने, इन मोमिनों ने, अल्लाह के जहादियों ने, और वो भी बच गई। और वो ऐसी बच गई कि उसको फिर डेविड वुड ने अपना चैनल दे दिया जो उसने डिलीट करना था, आठ लाख उसके सब्सक्राइबर है। तो अल्लाह तो इनको भिगो भिगो के जूतियां मारता है मोमिनों को, जो ये काम करते हैं उल्टा हो जाता है। कोई पूरी दुनिया में इनकी इज्जत नहीं है, पूरी दुनिया में इनको इनको शक की नजर से देखा जाता है, इनको इन, यही डर लगा होता है यार कहीं फाटे ना जाए। और ये बात सच है क्योंकि इनके कारनामे ऐसे हैं। फिर आगे से कहते हैं ओ अब जी हमारे हम रसूल अल्लाह के ऊपर, तुम्हारे रसूल अल्लाह को इस वक्त जो सबसे ज्यादा बुरा भला या गालियां अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली जिसको अभी पड़ती हैं वो हजरत मोहम्मद है। किसी बंदे के इतने गंदे कार्टून नहीं बनते, किसी बंदे को इतनी बुरी बुरी गालियां, नंगी गालियां नहीं दी जाती, किसी को इतने इतने इल्काब नहीं दिए जाते जितने हजरत मोहम्मद को दिए जाते हैं। तो उसकी वजह सिर्फ यही है कि मुसलमानों का जो रिएक्शन है, मुसलमान इस तरह की चवलें मारेंगे, लोग उनको नहीं छोड़ेंगे। फिर
मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पर ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।